आप देख दरी नमबर वन प्रूगाम जनता मागे जबाब प्रस्ट काल के दौरान आपतारी मंत्री कवाशी लख्मा पर एक किबाद एक कई सवाल दाली अच्छे ब्राइंड की सराव ना मिलना, सराव में पानी मिलाकर बेचना, प्लेश्मेंट एजन्सियों की मनमानी, सराव बिक्री से प्राप्त राजस में भांगरी जैसे मुद्दो को लेकर दिखायकों ने सरकार को घेरने की कोशिश की इदर सरकार में कुछ खामियों को तो स्वीकारा, लेकिन कुछ मामलों में जाच कर कारवाई करने की भी बात गए सराव पर किस तरह से पीखी बहस ली, किसने क्या कहा, इस पर तो हम बात करेंगे ही, साथ ही रूख करेंगे मध्ध प्रदेश का भी, जहां 27 सीटों पर होने वाले उप्तिनों से पहले कर्ज माफी पर कस्पकस है एक और सब्तधारी दल, बीजेपी लगातार ये बात कर रही है कि प्रदेश ने कांग्रेश की शरकार बनने पर वादे पूरे नहीं की गए और सबसे बड़ा वादा किसानों की कर्ज माफी का वादा भी अधूरा रह गया तो जनतार कैसे कांग्रेश पर भरोसा करें वहीं दूसी और पूर मुक्तमत्री कमलनाथ में बीजेपी के तमाम आरोपों को नकारते हुए आज एक पेंडराइब मेडिया को सोब कहा गया है कि इस पेंडराइब में 26 लाट से जादा किसानों की कर्ज माफी का पूरा प्लगा है इदर बीजेपी में कमलनाथ की पेंडराइब को काली बताते हुए सीडियाई जाज की मांग कर डाली खेर सवाल यह है कि किसानों की कर्ज माफी पर स्वक्ता पक्स और विपक्स आखिर कब तक एक दूसरे पर आरोप लगाते रहे हैं क्या इसका फाइदा कांग्रेश को उप्तिराओं में मिल पाएगा यह जानले की में हम कोशिश करेंगे लेकिन सुखा 36 गर के साथ करते हैं जहां सराप पर सोर है तो 36 गर के सरकार विजी कमपनियों को फाइदा पहुचाने के लिए शराप देच रही है यह बा आरोप विजेती ने मांसुन सत्य के तीसे दिन शरकार पर चिला बिहां सराप बिपक्षी सदस्य ने कहा कि प्रदेश में मांग से ज़्यादा शराप खरेदी हुई और ऐशा इसले हुआ क्योंकि किसी एक कमपनी को फाइदा पहुचाने की कोशिश की गई यहां तक की शराप से जुड़े मुद्दे पर सब्ता पक्ष के एक ग्रहायत में भी अपनी शरकार पर ही सवाल गार दिया जोसकर आपकारी मंतिय ने जवाब भी दिया सुदन में आज क्या हुआ शराप से जुड़े मुद्दे पर सवाल कितने दमदार थी और उनका जबाब की पर संतुष करने वाला था चलिए इस पर विष्टार से बात करेंगे उसके परहे देखे से हैं रेपोर्ट 36 कर विधान सभा में मानसून सत्र के 30 से दिन शराब पर मशाशो प्रश्णिकाल में लंबे समय तक शराब विक्री में गड़बडी के मामलों पर सरकार कुखेरने की कोशिश की गई सबसे पहले सत्रापक्ष के विधायक संतराम नेताम ने बस्तर इलाके में ब्रांजेट शराब और वियर नहीं मिलने का मामला उठाते हुए कहा किस से बस्तर के मदरा प्रेमियों में राशा है इसके बार वीज़पी विधायक अजेशंद्राखर ने शराब विक्री से पुराब्त राजजय सुकी हिरासेरी की बात करते हुए इस दम्मन में आपकारी मंत्री से कई सवाल करते हुए कहा कि शराब बियर की विक्री और जमा की की राशी के आखड़ों में अंसर क्यों दिखाई दिरा है चंद्रकर ने भारी मात्रा में उपलब दुकाला तीथ बियर के बारे में प्रशनी करते हुए आरोफ लगाया कि ये कंपनी विशेश को फायदा पहुशाने के लिए किया गया है वही नेता प्रशिपाक्ष धरमलाल कोशिक ने शराब दुकानों में अधिक दर पर शराब बेशने शराब में पानी मिलाकर बेशने जैसे मामलों गोठाते हुए आरोफ लगाया कि सरकार के सर्रक्षण में अभैत कमाई का खेल चल रहा है सत्ता पक्ष और विपक्ष के सवालों पर आपकारी मंत्री कबासी लखमा घिरते नजर आए लेकिन फिर भी उन्होंने हर सवाल का चवाब दिया लखमा ने कुछ मामलों में विभाकी गलतियों के सुविकार करते हुए कि गई कारिवाईों से सरस्यों को अव्वित कराया साथ ने कुछ मामलों में जाज कर कारिवाई करने का आश्श्वासन भी दिया इस दोरान शराग को लिकर हास पर हास का दौर ही कलता रहा बहराल 36 गर्ष सरकार पर नजी कंप्रियों को फाइदा पहुचाने के लिए शराग बेशने वाला विपक्ष का आरोफ दमदार है या फिर बेदम इसका तो पता नहीं लेकिन इन सब के बीश देखना एहम ये है कि मांग से ज्यादा शराग बिकरी के आरोफों के बीश 36 गर्ष में पूर्ण शराग बंदी के वादे को फूपेश सरकार आखिर कैसे और कब तक पूरा करेगी विरो रेपोर्ट तौराजेक्स पे तो सराग पासो चत्युगर्ष के आज के इस मुद्यों पर सलचा करने के रायटों से उल गए है कांगरिस प्रख्टर धनेंजर सिंठाकुर जी है और बुजे भी प्रवक्ता के दार को पताजी है आप दोनों के हमारे इस खास कारकर में बहुत खास सावगत है और शत्युगर्ष के हमारे संपातक पनोस सिंग वढ़ेल दी है और भुपाल स्टूडियो से वर्ष पतलकार केर साइनी जी जुड़ी है आप दोनों सावगत है पहले पनोस जी आप से एक छोटा सा सवाल है क्या हुआ आज दिन भर कारवाई ये जानना चाहेंगे कि आज सराब की मुझा सराब तो जब से भूपे सरकार बनी है उसके बाद से ही मुद्दा बना रहा है लगातार कोई भी मुद्दा रहा हो कैसे भी मुद्दा रहा हो सराब जरूर उसके बीच में आ गई आज क्या हुआ सदन के अंदर देखे सराब आज प्रशनकाल में काफी कई सारे मुद्देशों के आज प्रशनकाल में जो जवाब देना था वापकारी मंतरी कवासी लखमा को जवाब देना था तो सराव से सम्दित बहुत सारी बातें जो है वो उठाएगे एक खास बात यह है कि सत्तापक्स के विधायक जो संतराम नेताम है केसकाल के विधायक उन्होंने इस से शुरुआत की और ये बताया कि जो बस्तर इलाके के मदिरा प्रेमी है वो बार बार इस बात को उनके सामने रखते हैं कि वहाँ पर ब्रांडेट किस्ट की जो सराव है जो सालों से चलन में है वो सभी सराव जो है वो सराव दुकान से गायब है और वो नहीं मिलने के कारण लोगों को मजबूरी में दूसरे गहर ब्रांडिट सराब का सेवन करना पड़ता है और उसमें उनको वो आनम नहीं आता जो पहले आता था इस तरह की बाते उन्होंने रखी इस पर काफी हास परिहास भी चला वहां पर और उसमें आस्वासन दिया मंतरी ने कि जो भी बस्तर के मदीरा प्रेमियों के डिमांड है उसके मताबिक वो सराब सप्लाई की कोशिश करेंगे इसके बाद बारी थी विपक्स के सदर से जो है वो लगातार हमला वर हुए आपकारी मंतरी का वासी लक्मा के उपर सबसे पहले अजय चंद्राकर ने बहुत सारे तकनीकी मामलों में उल्जाया कि सराब की कुल बिकरी का आकड़ा पूछा उससे प्राप्त होने वाले रेवन्यू का आकड़ा पूछा और यह बताया कि कैसे अंतर दिखता है कि जो आपने कुल सराब विक्री के जो आख़े प्रस्तुत किये और जो सरकारी कह जाने में जो जमाराशी है उसमें ये अंतर कैसे आ आ है इस बात को लेकर काफी लंबा सवाल जवाब चला इसके बाद नेता प्रतिपक्स धरमलाल प्रिंटेट रेट है उसके मुताबिक शराब नहीं बिक रही है और उन्होंने बताई कि कई जगों पर 40-30 जादा दामों पर शराब बेची जा रही है और प्लेस्मेंट एजन्सी के जो करमचारी है वो मनमानी कर रहे हैं लगातार इस वर सरकार ध्यान नहीं दे रही है कुछ specific बात उन्होंने बताई कि कुछ जगों पर ये शिकायताई कि जो branded शराब है उस शराब में पानी मिला दिये जयता है और पानी मिला के बेचा जाता है और इस बात पर जो है सदन में कहा सुनी हुई ये कहा गया कि हसी मजाक में ये बात भी आई कि जो शराब पीने वाले लोग हैं उनका पीक अप ठीक से नहीं पकड़ रहा है इस तरह की बाते भी आई और अंत में सौरब सिंग जो भाजपा की विरायक है उन्होंने भी इस बात को उठाया तो तमाम जो एक घंटे का प्रस्ण काल था उसमें आदे गंटे से जादा समय तक चराब की बिक्री में जो गड़बडी है उसी को फोकस किया गया और उस पर मंत्री ने अपना जवाब और से कारवाई की गई है जो अंतर की रासी जो सराब की बिक्री से जो पैसे मिलते हैं और जो सरकारी खजाने में जमाव पैसे हुए उसमें जो अंतर आया उसकी जाँच का अस्वासन दिया तो इस तरह से कुल मिलाकर सुरू के जो एक घंटे प्रस नकाल थे उसमें सराब के मुद्बे पर ही सरकार को गेरने की कोशी है बिल्कुल बनो जी बड़ा संग्सेब इतना जाना चाहेंगे जो कह रहे हैं कि ब्रांडेड शराब नहीं मिल रही है पानी इसमें आपकी तफ्तीश क्या कहती है क्या मिल रही है सही बात है महगी हो गई है कि बहुत संग्शेट बबे बिल्कुल बिल्कुल यह आरोप जगा जगा से मदीरा परेमियों के फोन हमारे पास भी आते हैं और इस समन में खबर उटाने की बात भी करते हैं और बिल्कुल यह शिकायत आम है कि branded शराब की कमी हो गई है ये पिछले सरकार के समय से ही है कि branded शराब जब से सरकार ने अपने हाथ में सराब दुकानों के संचालन की जिम्मेदारी लिए है तब से मदिरा प्रेमी इस बात की शिकायत करते हैं कि उनके ब्रांड की जो सराब है वो शराब दुकानों में ठेके की दुकानों में वो उपलब्द नहीं है और मजबूरी में दूसरे ब्रांड उनको पिलाए जाते हैं इसके लाबा अधिक दर पर शराब बिक्री की बातें भी समय समय पराज़े लगी तो बिल्कुल काफी को लेकर आई है इसलिए ये सरकार ज़्यादा टार्गेट में है अच्छी बात आपके लिए है कि सराब बंदी का मुद्दा जो था जो विपक्स उठा रहा था कि सराब बंदी की आपने गोसना की थी वो मुद्दा एक तरफ से गवर होता जा रहा अब अच्छी आप सराब परोसने लगे अच्छी सराब बिक्वाने लगे ब्रांडेट सराब बिक्वाने लगे तो वो मुद्दा खतम हो जाएगा देखिए आपके लिए अच्छी खुस खबरी है लेकिन सवाल ये है कि बड़ी महगी हुई सराब अब तो पीना भी छोड़ दो वाली स्थिती है क्या कहेंगे धरंडेट जी आप इस मुद्दे में फिर किराज जी तो बैठे ही हुए हैं आप को देखते हुए दिखिए जिस पकार से सजर में भातिजनता पार्टी ने सराब में पाने मिलाने की सिकायत सराब के दाम ज्यादा होने की सिकायत कुले का जो आरोप लगा रहे हैं मुझे ऐसा लगता है कि 36 गणे भातिजनता पार्टी मुद्दा भी नो चुकी है 19 मैने की भुपेज बगिल सरकार के जनित के कारेओं के बाद भातिजनता पार्टी पास की मुद्दा नहीं है इसलिए इस प्रकार के बाते कर रही है और मैं तो आपके जहां के माध्यस करना चाहूंगा कि भाजपर ने तब बता दे उनको सराब के पानी मिला सराब की दुकान पे मिला है और कौन सा ब्रांट चीए हमारा प्रयास रहेगा कि उस ब्रांट के रहसम कर दे लेकिन सर्मूख के मंत्री भुपेज बगिल सरकार का लट्ष सराब बंदी है और हम इसकी और आगे बढ़ रहे है अरे साब आप सरकार में बैठे हो जब आप से फिपारिस करेंगे कि आप ये ब्रांट दिलवाई इंगे आप मदिर्या प्रेमी के लिए कहां से दिलवाईगे क्या आपके पास आप मदिरा प्रेमी जो देखे होंगे छेकों में इधर उधर घूंकते हैं बड़ी आ मस्त रहते हैं आपके पास आएंगे सरकारी दुकानें पर सुभारम किया उसके बाद उन्होंने विरस्था कायम किया उसी विरस्था को आज भी चलाया जा रहा है कि हम तो नहीं चाहते राज में सराब बेचे हमारा लक्ष तो सराब बंदी है तो भादेंदा पार्टी की जो नेता आज शिकायत कर रहे है ये 15 साल तक महुन क्यों रहे है जब सरकार के सराब बेचे निती बदली गई क्या उस दोरान सराब के कमिशन के इनका मुख के लक्ष था तो हमारा लक्ष सराब बंदी है मुख के बाद यह है उसे बदही अलक्ष है आपका सराब बंदी लक्ष है दोनों तीनों चीज़ें उससे मिलती है एक तो वह ब्राड़ सराब गायप कर दो तो जो ब्लदरा प्रेमी उस तरह कहोंगे यही ब्राण पीने हो बंद कर देंगे पानी मिला दो तो यार बड़ी महगी सराब खरीदी है और पानी मिला हुआ है तोबह में कर देंगे और तीसरा जितनी महगी आप कर देंगे उतना फिर जेब में आदमी हाट डालेगा बंद जाएगे सराब बंदी का बहुत अच्छा लक्षा आपका है सराब जी क्या कहेंगे आप तेकी तरी पाटे जी मैं तो इतना ही कहूँगा कि कॉंगरेस सरकार का जहां भी हाट जीजों में लग रहा है उन चीजों में लगा का जनता प्रश्ण उठा रही है और कहीं कहीं तो उनके विदाया की प्रश्ण उठा रहा है दान करीदी सरकार करती है तो उसमें तो टोकन देने में इन्होंने कलती की खरीदी करने में कलती की आफरी तक खरीद नहीं पाया और पैसा देने की पारी आई तो छे मेले की उधारी में दान करीदा आज तक बिछला पैसा नहीं दे पाया और दूसरी बात, मैं मानता हूं कि जंता भूल जाती है, जंता को बहुत मतलब बहुत सारी बातों से नहीं रहता है, पर अभी सिर्फ देड़ साल ही हुआ है, देड़ साल पहले जब ये चुनाव पे आये थे, तो इन्होंने कहा था कि डाक्टर रमन सिंग्स की सरकार अब श है, पर हम पूरा नहीं करेंगे, उसके लिए हम कमेटी बना देंगे, और जंता और आजपा के लोग कौन से प्रांड पतंद करता है, ये पहुंचा के देने की बात करते हैं, तो आपने करोना काल में दबजी और अनाज घर पक नहीं पहुंचाया, वो रासन दुकान में आ रांड गजाधे जिए आपका लगष साम कहते है तो आच्चा हो से पक होता हैं पर लगष कुछ और है, कहते कुछ और है लगष, और करना कुछ गुज्ण। लेकर चिदार जी हमारे मनोज जी ने कहा है धनाजे जी नहीं कि ये बीजेपी के समय से ये चला रहा है अच्छे ब्रांड की सराब नहीं मिल रही है जो ब्रांड यूज करते हैं लोग उसे पानी मिला जा रहा है महगी हो रहा है ये आपके समय से ही है ये धनाजे जी के समय क नहीं है आप मैं आपकी सरकार के मत नहीं है वर्तमाँ सरकार में कह रहा हूं यहारो में भाई आप समय आएगा आपकी कहिएगा वर्तमान सरकार जिस चीछ के लिए जिम्मेदार है वो काम उनको करना चाहिए अगर उनके संत्राम विधायक है और उनको वो ब्रांड की शराब चाहिए वो जो ब्रांड कहते है तो दरंजे जी बोलता है मैं बिजवाद हूंगा तो बाकी फिर कैसा होगा और यह बड़ा पिस्कूश चिदार जी एक सवाल हला कि यह नहीं पूछना चाहिए लेकिन मेरा मन नहीं मान रहा है मैं पूछ हूँ यह आपको कैसे मालूम पड़ा कि इसमें पानी मिला है शराब में पहले आप नहीं मिला ते थे बहुत अच्छा हुआ कि आपका मन नहीं माना और आपने पूछ लिया दर्शकों को भी बताना चाहता हूँ दंत्री की दुकान में इसके लिए जुर्म कायम हो चुका है और लोगों ने रगे हांको इसका वीडियो वायर वायरल किया आपकर नहीं पहुंच पाया होगा तो मैं प्रयाब करूंगा पुछ जाए और ये प्रमाणिक्ता उस दंत्री की दुकान से हुए अच्छा हुआ आपका मन नहीं माना आपने पूछ लिया तो मैंने आपको बता दिया और निश्यत रूप से एक दुकान में अगर ये हो गया तो पूरे 36 गड़ में सराब में पानी मिलाया जा रहा है कैसे कह सकते हैं अब इसका जवाब तो त्रिपाटी सहाफ मैं कैसे दूँ मेरे समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि वो सरकारी दुकाने दंत्री की और वागी दुकाने भी सरकारी है तो एक जगा जो हो रहा है वो सब जगा हो रहा होगा अदा अलग एजन्सी नहीं है क्राब बेचने की एजन्सी एक गई है और वो जो दंतरी में है वो इक पूरे 36 गड़ में है तो निश्यत रूप से अगर एक एजन्सी सरकार की है जो सरकार के दौरा बेची जा रही है जो एक पुकार में बिट रही है तो बाठी लोग क्यों आनम जेने से चुटेंगे वो कहते है ना बहती गंगा में सब हाथ होएंगे तो निश्यत रूप से इस प्रकार की अगर कारणा में हो रहे है तो मैं दर्शकों से भी अनुरोज करना चाहूंगा जी पराबर सरकार की इस कमियों को उजागर करना चाहिए ट्वीच करना चाहिए वाट्सव में वेस्बुक में डालना चाहिए और सराभस बंदी फील मैंने बंधात अपसोद से भाड़ी कुछ बंद कर दे से जी धनजे जी कुछ बोल ले लेकिन एक सवाल हम इसके बाद धनजे जी आप से जानना चाहेंगे हम यह ज़रूर जानना चाहेंगे पांच साल के भूपेज सरकार आई है चट मगनी पड़ व्याह वाली इस्थिति नहीं कि आज सरकाराई को से सराब बंद राजसों का मामला है आप भी जानते हैं इस तरह करोना काल है सारे राज सारा देश आर्थिक संकट से जूज रहा और ऐसे में राजस एकड़म से बंद कर देने पे चटिस गड़ की इस्थिति क्या होगी आप भी समझ रहे है पांच साल के लिए आई है अगर पांच साल में अगर उनकी सराब बंदी नहीं होती है तब ये प्रस्व मोजू होता है खर धनजे जी कुछ कहना चारे है मुझे बड़ा अच्रल लगा जो भाति जन्ता पार्टी सराब बंदी के मुद्दा को लेके हमेसा ब्यान बाजे करती रही है आज भाजपा के वरिश नेता हम प्रुखता है के दार गुपता जी वो चैनल के माध्यम से ये अपील नहीं कर रहे हैं कि लोग सराब से दूर हो बलकि ये अपील कर रहे हैं कि सराब में क्या कमी है उसो सोचल मीडिया में बताए मतलब कहीं न कहीं भाजपा आज भी सराब पीने लोगों को प्रेरीद कर रही है हमने कहा कि हमारा लग्ष हमारे कांगες सरकार का लग्ष सराब बनदी है और जो भी मेलस्ता है क्योंकि एकसि 28 साल पुराणी नीतिओं को बंदने काम पूरी कररमन सरकार ने किया और क्योंकि यह इसकी बड़ा कारण है और इसे दुख़त पंडाम ये है कि 15 सार के रमन सासन काल में सराब गाउंगा और गर घर तक पहुच चुका है मुख के मंत्री वुपेज बखेल जी ने वो घर गर और गाउंगाउं से सराब को दूर करने का लख्षिंधारित किया है और करा इस कमिसन कोई की ज़िए गाउंगाउं तक ने पहुचे अगर बीजेपी गाउंगाउं तक पहुचा रही थी तो आपने ऐसा क्या कर दिया कि गाउंगाउं तक ने पहुचे क्या सराब की दुकाने जित्ती थी उसमें कमी आ गई क्या सराब की दुकाने कम हो गई क्या आपके अहां दूसरा बात आप वो रहे हैं तो वो लक्ष प्राप्ति कब तक कर लेंगे आप कौन से संतक कर पाएंगे देखिए तिक पाटी जी 15 साल में जो हलाग 36 के रमन भाजपक के सरकार ने बना दिया है उस सराप को लोग के जीश्मत से बाहर निकालना है क्योंकि आप अचाना क सराप बंदी नोडबंदी की तरह करेंगे तो निशीत वाज जनहानी की भी बहुत संभावना है तो हम जारुक्षा के माद्यम से समाजिक हमारी कमिटी बनी हुई है वो गहोंगा मैं जावकता भ्यांच चला रहा है इसके Chapter नाम है कि सराब की भीक्री लीटर में कम हो रही है लीटर में कम हो रही है ना और लोग सराब से दूर होते जा रही है ये एक समाचिक जावकता के मादेन समझ़ो काम कर रहा है इसमें बहुत सारे संदक्राइब काम कर रहा है और राइजिक कमिटी बनाया था रिपोर्ट तो बता रही मांग से जादा सराब भी किया है ने ने कमी आई है मैंने का लीटर लीटर दाम अंतर रहे लीटर में कम हुई सराब की विक्री और सब्थर एधिक सराब दुकानों को बन करने का मुक्रमन्टी भुपेज बखिर की सरकार ने किया है यहां आए सराब बंदी के और जो प्रदिबर्षता है उसको दर्जाता है किदार दुकाने बंद कर दी गयी है अब तो आपको शिकार करना पढ़ेगा कि भूपे सरकार उसलक्षती और जा रही है तो अगर आप कर रहना शराब बेश रहना तो उसमें कड़वड़ी करते हैं तो जनता क्यों न बोले आपको थिसरी बात है दुसरी बात आप कहते है कि अभी 70 दुकाने बंध हुई है तो भाठ तो जलत बाट्या पर्पाट्टी ने 3,500 दुकाने बंद की थी पहले 500 दुकाने बंद की जो गाओं की 2000 आबादी थी और पैटिया था कि जिनकी 2000 आबादी उन गाओं में बंद होगी 200 दुकाने बंद हुई उसका 3000 की आबादी की 100 दुकाने बंद हुई 300 दुकाने बंद हुई और ये कहते हैं कि हमने समाजिक समीतिया बनाई है अजे भाई जन्ता ने छोड़ दिया था पीना तीन महिना आपने दुकान दोल के बड़ शुरू करा दिया और उस दो गेंटे टाइम बढ़वा दिया था उसके बाद करोना भड़ गया हुआ एक के पीछे एक लोग खड़े थे और लगातार आप शराब बेशते रहे उसके बाद घड़ तक पहुचा कर शराब बेशी और ये क्या बात है कि वो पुर्वर्ती सरकार के समय से ये शला आ रहा है तो हम कर रहे है ये कोई जवाद है ये तो आप अपनी बातों ढुमा रहे है अपनी कमजोरियों को दुसरे के साथ जोड़ रहे है उस समस्थ चलाते है आप बोलते है कि आप ऐसा कर रहे है जैस आज हम कह रहे है कि ये तो कोई जवाद ये जिभिकी उसके इसाब से रिमनीजिना नहीं हो रहा है पुरानी सरकार जिम्मेदार है, इसके लिए भी डाटर गपते। मैंने अभी एक आरोप लगाया है कि रमन सिंग जी ने गाओं गाओं तक सराब पहुचाया उसकी पुष्टी केदार गुपता जी ने कर दी क्योंकि दो हजार जिस गाओं की अबादी है जिस गाओं की तीन हजार की अबादी वहां भी सराब दुकान खोलने काम रमन सिंग की सरकार ने किया था और सीब बंद इसले किया, क्योंकि उन दुकानों बिक्री कम हो रही थी, सराप का नुकसान हो था, रमान सीब कमिशन नहीं मिल रहा था, इसले उन दुकानों को बंद किया है, मैंने जो आरोप लगाया, उसकी पुष्टियां पे केदार गुपता जी ने किया है, और जैसे मै अभी इनों ने कहा कि आप बंद क्यों रही करते हैं, हमारा लक्ष बंद करना है, हमने रहेंतिक कमिटी बनाया, उसमें भाजपा के विधायकों को भी आमन दित किया, आईये हम साम मिल कर, इस राज में यो आपने 15 साल तर सराप को पहुँचाया है, उसको राज से बाहर कर इनों ने सराप बंद कर लक्ष रगा था, महिलाओं के लिए भारत मातावाहनी इनों ने बनाया था, गुलाबी गें इनों ने बनाया था, महिला कमांड इनों ने बनाया था, क्या हुआ राज बर की महिलाओं को दोखा देने कमर्मन भाजपा कर सरकार ने किया था, और सरा जल्बी विपेज बगेज की सरकार अपने लक्ष की और पहुंच जाएगी क्योंकि हमारा उद्देश सराब बंदी के सांसां जनता को भी सुरक्षित रखना है किसी परकार के जन हानी ना हो, किसी परकार के नुकसान ना हो सभी विश्यों को ध्यान देनी जिम्यदारी हमारी है तो हम सभी विश्यों को एक साथ लेते वे जा रहे हैं और बहुत जल इस लक्ष को हम पूरा करेंगे जल्बी वही तुम्हें जानना चाहरा हूँ जल्बी कितने में आएगा 5 साल, 10 साल मैं आपकी सरकार को माल लेता हूँ 25 साल चलेगी तो आ जाएगा क्या नहीं देखें मैंने पहले कहा कि मुक्यमंत्री बुपेज बगेर की सरकार ने आम जन्ता से 36 बिंदों में वादा किया था हम 22 अधिक बिंदों पे वादा को पूरा कर चुके हैं जन्ता को विश्वास है कि हमने जो घोष्णा पत्र में जो हमारे और जो भी वादे हैं वो इस सरकार निशी तो बढ़ पूरा करेगी जन्ता को विश्वास है जन्ता इस सरकार बभरोसा कर रही है जन्ता सरकार साथ खड़ी हुई है किजार जी कुछ कह रहे हैं, फिर एक बार फिर मनोजी के पास आएगा, जी किजार जी सरकार ही अपनी दुकाम से कर्द की चोरी कर रही है, धनी की चोरी है, बाते हैं, कवासी लखमानी माने है, चोटे भाई धननजय भी देखें के तो मान जाएंगे, और दूसरी बात, मैं भारं भार कहुंदा, यह कौंग्रेस के प्रवक्ता यह बात, मान ले कि उनकी सरकार है, अब बड़े पहुमत से है, बाते हैं जन्ता पार्टी के करे कर्टा यह मान जा है, कि यह भी कौंगरेस की सरकार है, वो अपनी धिविदमेदारियों का भहन करें, उनको काम करें, जो काम जन्ता ने है, जन्ateur की जो एक्छा दें्लेशा धर इस, काम सापा है, उनके मैली भै तो इतना जल्दी पार्टिया और कजारी जिए जब आपकी सरकार थी तो कहीं ऐसे गोस्रापत में बिद्धू थे जो आपने कहा था कि मैं भी पांच साल में के लिए है और अंत तक पूरा करूँगा तो ऐसा तो नहीं होता किसी भी सरकार में लब में समस देख रहा हूं कि स जारे गोस्रापत में साले जो आपने लेकिन दनाजे जी उनको आपने बिद्धायंदी को ज़रूर अच्छी ब्राइट पहुंचवाद दीजेगा मेरा आप से अन्रोज है आज साम तक पहुंचवाद दीजेगा मनो जी ये मुद्धा और कितने आगे बढ़ेगा देखिए सर ये मुद्धा जारी रहेगा जब तक शराब बंदी नहीं हो जाती क्योंकि भाजपा के लिए एक बड़ा मुद्धा है और शुरू से ही सरकार बनने के बाद से ही जो है लगातार ये इसी बात को उठाते रहें कि शराब बंदी के वादे को लेकर जो है कांग् चन्यू का एक बड़ा स CT हता है शराब और इसलिए इसको बंद करना एक बहुत कठीन बात होती है इसलिए सरकार ने उस और लोगों को ये कहा है कि हमने तीन कमेटिया बना दी कमेटिया धेन करेंगी सरकार के अपने तरक हैं कि अचानक सराब बंदी करने से क्या-क्या नु परना रही की जानी चाहिए लेकिन चुकि वादा है जैसा कि धननजे सिंग ढाकों ने बताया कि 36 में 22 वादे पूरे कर चुके हैं और सरकार अपने वादों की ओर बढ़ रही है तो ये भाजपक लिए पुद्दा इसलिए लंबा चलेगा और चुनाओं से पहले साल बर पहल पानी वो जी जी सिर्फ एक सकड़िया जी कहना चाहता हूं कि हम सबने बात की कि रेवेंड्यू एक शराब बत भी नहीं हो सकती बर वही रेवेंड्यू ही तो नहीं पहुंच रहा है सरकार के पास उसी में तो घपला हो रहा है वही प्रस कूटा उस्तिको गमांती लग्मा पानी करेंगे तो जब रेवेंड्यू में पहुंच रहा है तो बंद करो ना भाई लेकिन जो मिल रहा है तो वह एडल्ट्रेशन का केस हो जाता है और इस चीज को अगर ऑपोजेशन अगर कहते है तो उसका जाच का प्रक्रिया है और अगर जाच मतलब सिफ हम इस पर मिरबर करेंगे क्यों यह एक देखती चला गया है शराब के दुकान में और उसको लगा जाची भी होनी चाहिए यह मेरा मनना दूसरा जहां तक इसका सवाल है कि शराब बंदी के तरफ जा रहे हैं तो इसमें नियत और नियम में काफी अंतर दिखता है क्योंकि अगर आपने शराब एकी ब्रेंडर शराब देख रहे हैं इस से किस तरह से आप शराब बंदी की यह तो समझना बहुत मिश्किल है शराब बंदी अगर करना चाहते तो यह बाद ठीक है कि आपको लोगों को सोशली अबेर करना पड़ेगा और उस तो उनकी मानसिक्तार में बदलाव लानी पड़ेगी लेकिन उसके साथ काई प्राक्टिकल कदम भी उठाने पड़ते हैं तो वो कोई एक फटिस वो नहीं है कि जिससे शराब पीना लोग बंद कर देंगे पर जहां तक है प्योर शराब और ब्रैंडर शराब एबिलेबल होने चाहिए यह कस्टमर के लिए है तो उनकी डिमांज है तो वो होनी चाहिए और यह मतला मुझे नहीं लगता कि इस तरह कि नियम बनाने से शराब बंदी के तरफ जा सकते हैं आरोब जेपी नगर आ रही है हलाकि आपकारी मंतरी कवाशी लगवा ने सदन में सभी सवालों का जवाब दिया लेकिन विपक्स उन पर ज्यादा सामत मिजब नहीं आया लिए बिद्धान सावा में सराब पर तीछी बहस करूई है सदन में हंगामा और आरोब पत्यरोब स इतर प्रदेश की जनका अब ये उम्मीद कर रही है कि आपकारी मंतरी कवाशी लगवा के आस्पासर के अनुरूप निवस्थाएं सुन रहेगी साथ ही सराब बंदी के लिए गशिस सरकार की कमेटियां जल्द सराब बंदी से सम्मंदित अपने सिहाँ सरकार को सौपे की ताकि भूपेश सरकार सराब बंदी के अपने बड़े वादे को पूरा करने की और अगरसर को सकी